मारुति की कार है। इसका ये देखो, ये Impact Sensor है। ये गाड़ी के एयरबैग फूटे वाले थे तो मैंने क्या क्या डाल डाल दिया एयरबैग, कौन से डालना बाकी है ये मैं दिखा देता हूँ। ये व्हील का एक एयरबैग डाल दिया और ये steering wheel भी डाल दिया क्योंकि वो बेंड हो गया था। Steering wheel आपको दिखाता हूँ मैं steering wheel कैसा हुआ था। ये देखो पूरा टेढ़ा हो गया था। और जो उसके अंदर की जो स्प्रिंग कॉइल रहती है वो भी डाल दी नहीं। और वो जो स्टीयरिंग का जो एयरबैग है वो भी डाल दिया नया। और ये जो कंट्रोलर है ये भी दिखा देता हूँ, ये भी डालना पड़ता है। और ये जो है हैंड ब्रेक है और गियर, जो गियर का नॉब है इसके अंदर इधर हैंड ब्रेक के नीचे रहता है, ये आपको ऊपर का निकालना पड़ेगा। और ये मैंने डाल दिया है नया। और ये देखो इस साइड का भी अभी डालने का उसको खोल के रखा है मैंने। अभी आप लोगों को मैं बेल्ट दिखा देता हूँ क्योंकि बेल्ट भी डालना पड़ते हैं। बेल्ट भी जब एयरबैग खुलता है तो बेल्ट भी लॉक होते हैं। ये देखो पूरा टाइट हुआ वाला है। ये नया नया Seat Belt है, दोनों डालने पड़ते हैं, लेफ्ट साइड और राइट साइड के। यह ऐसा रहता है Seat Belt. ये Seat Belt Repair भी होते हैं लेकिन उस उसका कोई फ़ायदा नहीं है, वो लाइट नहीं जाती एयरबैग की। और ये डैशबोर्ड का ऊपर का कवर है। और ये भी आ, पैसेंजर साइड का जो एयरबैग रहता है वो भी फटे वाला है, वो भी नया डालने का है। ये मैं अभी नया लाया हूँ। और उसका डैशबोर्ड का ऊपर का कवर भी बहुत महंगा है, उसका ऊपर का कवर ये भी मैं फिट करने वाला हूँ। ये देखो इतना पूरा सामान डाल दिया, steering cover, ये एयरबैग इस साइड के, सीट बेल्ट दोनों, impact sensor, spring coil, module module और जो डैशबोर्ड का जो कवर है ये कवर, इतना सब डालना पड़ता है अगर एक बार एयरबैग खुला तो। तो मैंने अभी पूरा गाड़ी रेडी कर दिया, सीट बेल्ट वगैरह लगा दिए, इस साइड का भी पैसेंजर का भी एयरबैग लगा दिया, ड्राइवर साइड का भी लगा दिया, Impact Sensor भी चेंज किया, कंट्रोलर भी चेंज किया है।
अभी देखो मैं इग्निशन ऑन किया, अभी airbag की लाइट चली गई। फिर से ऑन करता हूँ, देखो ओके, airbag अपना ओके हो गया।